जय श्री गणेश जी। दोस्तों, मेरा नाम Sandhya Saxena है, मैं Maa Laxmi Jyotish और आध्यात्मिक चैनल से हूँ। जैसे कि आप जानते हैं, हम आपको ज्योतिष सलाह देते हैं, पूजा पाठ और उपायों के बारे में अक्सर बताते रहते हैं। ये एक आध्यात्मिक चैनल है और एक ज्योतिषी चैनल है जिस पे आप हमेशा अपनी समस्याओं के बारे में हमसे बात करते रहते हैं। तो आज हम राशिफल के बारे में बात कर रहे हैं और ये आज हम अंकों के हिसाब से साप्ताहिक राशिफल आपको दे रहे हैं, जो कि 29 जुलाई से लेकर 4 अगस्त सन 2019 का है। तो आज हम बात करेंगे जिन लोगों का जो राशिफल के हिसाब से एक अंक लगता है। एक अंक का मतलब समझ रहे हैं, जैसे जिन लोगों का जन्म एक तारीख को हुआ हो, दस तारीख को हुआ हो, उन्नीस को हुआ हो या अट्ठाईस तारीख को हुआ हो, उनका टाइम कैसा निकलेगा। जैसा कि मैंने आपको बनाया उनतीस जुलाई से चार अगस्त तक का, वो मैं आपको बताने जा रही हूँ। तो जिन लोगों का मूल अंक एक लगता है, जिनका जन्म एक दस उन्नीस अट्ठाईस को हुआ हो, उनके लिए ये प्रेडिक्शन है कि आपके जो भी काम है वो अटक जाएंगे और कामों को रुकने का बहुत ज़्यादा दिख रहा है प्रभाव। अटके कामों की वजह से आपकी चिंता बढ़ेगी और कार्य क्षमता में आपकी कमी भी आएगी। आपको बहुत ही हीन भावना से ग्रसित होना पड़ेगा और आपको परेशानी होगी। हानि के योग बन रहे हैं, इसलिए आप धैर्य से काम लें और किसी भी ऐसी चीज़ में हाथ ना डालें जिसमें आपको नुकसान हो सकता है। कोई भी जल्दबाजी में निर्णय ना लें, सोच समझ के काम करें और अपने मित्रों दोस्तों के साथ भी जो भी डील करनी है, साथियों के साथ डील करनी है, सोच समझ के कीजिए। और एक उपाय आपके लिए क्या कर सकते हैं, आपको इसके लिए भगवान श्री हनुमान जी के शरण में जाना चाहिए और उनको धूप दीप अगरबत्ती जो जलाइए और मंगलवार को उनको प्रसाद चढ़ाइए, उनको याद कीजिए, उनकी हनुमान चालीसा का पाठ कीजिए, इससे आपको फ़ायदा होगा। अब बात करते हैं जिनका जन्म है दो ग्यारह बीस या उनतीस का, यानी कि जिसका मूलांक दो आता है, तो दो नंबर वालों लोगों आपके लिए बहुत अच्छा टाइम है, क्योंकि ये जो पूरा महीना है भगवान शिव का चल रहा है, शिव का संबंध जल से है, चंद्रमा से है, तो आपके लिए प्रसन्नता का टाइम रहेगा। दो ग्यारह बीस उनतीस जिनका भी नंबर आता है, जिसका मूलांक दो बनता है, शुभ वातावरण है, शुभता है, शुभ ही शुभ है, प्रसन्नता है, खुशी है, मान है, सम्मान है, पैसा है, शोहरत है, हर चीज़ आपको मिलेगी, प्यार मोहब्बत जो भी आपका काम है सब बनेंगे, खुशहाली खुशहाली है आपके लिए। और भी शुभता पाने के लिए भगवान शिव के शरण में जाइए, उन्हें जल चढ़ाइए, पूजा पाठ कीजिए, इससे आपको और भी अच्छा होगा। नंदी की सेवा कीजिए, आपके दिन और भी अच्छे जाएंगे। अब हम बात करते हैं जिन लोगों का जन्म संख्या तारीख तीन बारह इक्कीस या तीस है, यानी कि जिनका मूलांक तीन बनता है जोड़ के हिसाब से, तीन नंबर वालों आपके लिए थोड़ा सा टाइम खराब है। आत्मविश्वास कमज़ोर हो सकता है, हो सकता है किसी की बात मन में लग जाए, कोई बात घर कर जाए, किसी चीज़ से आपको परेशानी हो, फालतू का बेवजह का तनाव हो सकता है, कार्यों में संदेह होगा, थोड़ी देरी हो सकती है, और सोच विचार से थोड़ा सा काम लेने की ज़रूरत है और इमोशनल मत होइएगा, जानबूझ के किसी काम में मत पड़ जाइएगा जिसमें नुकसान होने की संभावना हो आपको। और सोच समझ के जो भी कार्य करेंगे तो ही फ़ायदा होगा। तनाव ना ले बेवजह का और अपने आत्मविश्वास को बढ़ाने के लिए सूर्य की उपासना करें, गायत्री मंत्रों का जाप करें। ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। ये है गायत्री मंत्र। सुबह सूर्य को जल चढ़ाइए और 24 बार गायत्री मंत्र का पाठ कीजिए। और याद रखिए, गायत्री मंत्र हमेशा दिन में बोला जाता है, सुबह बोला जाता है, रात को नहीं बोलते हैं। तो गायत्री मंत्र का जाप कीजिए। ओम घृणी सूर्य देवाय नमः का जाप कीजिए, इससे आपके दिन अच्छा होगा, आपकी आत्मविश्वास जागेगा। और लाल वस्त्र का प्रयोग करेंगे तो भी आपका आत्मविश्वास अच्छा रहेगा, मजबूत रहेगा। तो अब हम बात करते हैं उन लोगों का जिनका जन्म तारीख है चार तेरह बाईस से इकतीस। यदि आपका मूल अंक चार बनता है और आपकी जन्म तिथि है चार तेरह बाईस से इकतीस, तो आपके लिए कैसा है सप्ताह? बहुत ही शानदार रहने वाला है, खुशहाल रहने वाला है। मान सम्मान, पैसा, शोहरत, सफलता सब काम होंगे, जो भी मनोकामनाएं पूरी होंगी, खुशहाली खुशहाली है। हफ्ते में नया घूमने जा सकते हैं, फिरने जा सकते हैं, दोस्तों के साथ एंजॉय कर सकते हैं। कोई नया काम करना हो तो उसमें हाथ डालेंगे तो वो भी आपको फ़ायदा देगा। हर तरीके से दिन अच्छा ही अच्छा है, शानदार है, शुभता भरी हुई है इस सप्ताह में। और भी अच्छा बनाने के लिए क्या कर सकते हैं आप, तो आपको करना इतना है कि आपको माता की चौखट पकड़ लेनी है। शुक्रवार वाले दिन माता के श्रृंगार की वस्तु चढ़ाइए, देवी माँ के आगे रोज दिया जलाइए। और कौन सा मंत्र आपके लिए रहेगा? सर्वंगल मांगल्ये शिवे सरदा साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमस्तुते। ये माता पार्वती और शिव का संयुक्त मंत्र है, शुभता है, बहुत ही सुंदर मंत्र है। शादी के कार्ड में आपने देखा होगा लिखा रहता है, तो इसको आप करेंगे, पढ़िए, इससे आपको फायदा होगा और आपका दिन और भी अच्छा जाएगा, हफ्ता और भी अच्छा जाएगा। अब हम बात करते हैं उन लोगों की जिनका जन्म हुआ है पाँच, चौदह या तेईस तारीख को, तो आपका मूलांक बनता है पाँच। तो आपके लिए कैसा दिन रहेगा? तो आपको कोई अनजाना भय सता सकता है, कोई डर हो सकता है, कार्यों के लेके संदेह हो सकता है, काम होगा नहीं होगा इसके आप सोच सकते हैं। और थोड़ा सा कार्य क्षेत्र में आपको सफलता कम मिलने के चांसेस हैं, तो इसके लिए जो आपके जो शत्रु हैं उनको थोड़े से आप शत्रुओं से भी पराजित हो सकते हैं। क्या करना है? यदि आपको अपने दिन को, अपने टाइम को बहुत अच्छा बनाना है तो भय उसको जीतने वाले भगवान जी कौन से हैं? शनिदेव और भगवान हनुमान जी। तो आपको हनुमान जी और शनिदेव की शरण में जाना चाहिए। शनिदेव न्याय के देवता हैं और हनुमान जी आपको हर भय से मुक्त करने वाले हैं। बजरंग बाण का रोज तीन बार पाठ करने से आपको फायदा होगा। बजरंग बाण का पाठ कीजिए, आपको शुभता मिलेगी, सुचिता मिलेगी, अच्छा रहेगा, आपके साथ सब अच्छा होगा और आपके जो भी भय हैं वो डर निकल जाएंगे। रात को सोते समय शयन कक्ष में कपूर जला सकते हैं, इससे आपको फायदा होगा। और अगर आपको सच में बहुत डर लगता है रात को सोते समय तो अपने सिरहाने हनुमान जी की चालीसा रख के सोइए, इससे आपको फ़ायदा होगा। और हनुमान जी का जो चोला चढ़ता है उसका थोड़ा सा सिंदूर ला के अपने कमरे में किसी चांदी के डिब्बी में रख लीजिए, इससे भी आपको फ़ायदा होगा। तो ये बात रही आपकी पाँच, चौदह, तेईस वालों की। अब हम बात करते हैं उन लोगों की जिनका जन्म हुआ है छः तारीख को, पंद्रह तारीख को या चौबीस तारीख को। उनका मूलांक बनता है छः। तो आपके लिए कैसा है? आपके लिए बड़ा अच्छा टाइम है। आत्मविश्वास आपका बड़ा रहेगा, कोई अच्छी उपलब्धि मिल सकती है, परिवार दोस्तों के साथ घूमना फिरना इंजॉय करेंगे, बाहर मीटिंग कर सकते हैं, लव मेट के साथ आपका अच्छा टाइम बीतेगा, फैमिली गेट टुगेदर हो सकता है। हो सकता है आपके वहाँ किसी की मैरिज वारिज पड़ जाए, वैसे तो अब शादियों का सीज़न नहीं है, पर हो सकता है किसी बर्थडे में, किसी इंगेजमेंट में जा सकते हैं, किसी खास काम में जा सकते हैं। तो आज आप फैमिली के साथ इंजॉय करने वाले हैं। अपने टाइम को और भी अच्छा और भी शुभ बनाने के लिए भगवान गणेश की शुभता पा लीजिए। गणेश अथर्वशीर्ष का डेली पाठ कीजिए, उनको दुर्वा चढ़ाइए, नाम लीजिए, ओम गंगणपते नमः का जाप करते हुए अपने दिन को और भी शुभ बनाइए। डेली सुबह नहाकर शिव गणेश जी की पूजा कीजिए, आपका दिन और भी अच्छा जाएगा। अब हम बात करेंगे जिन लोगों का जन्म हुआ है सात, सोलह या पच्चीस तारीख को। तो क्या है सात, सोलह और पच्चीस तारीख को? थोड़ा मानसिक तनाव रह सकता है, गुस्सा आ सकता है, चिड़चिड़े हो सकते हैं। <clears throat> आपकी फैमिली में जो आपके माता पिता भाई बहन उनसे हो सकता है ना पटे, हो सकता है आपका जो लवमेट हो जिससे आप प्यार करते हैं या आपके फ्रेंड्स हैं या आपके जो भी सर्कल में दोस्त वगैरह रहते हैं उनसे ना पटे, तो थोड़ा सा ठीक से रहिएगा, ज़्यादा किसी से उलझिए मत, लड़ाई झगड़ा नहीं करना है, खुशहाल रहना है। कोशिश कीजिए, माता का स्वास्थ्य थोड़ा ख़राब रह सकता है तो माँ का भी ध्यान रखिएगा, और परिवार के साथ कहीं घूमने जाने का मन बन सकता है तो ज़रूर घूमिएगा, फैमिली को टाइम दीजिए। अगर आपके बच्चे हैं तो उन्हें टाइम दीजिए, माता पिता हैं तो उन्हें टाइम दीजिए, लव मेट्स है तो उसको टाइम दीजिए, थोड़ा सा स्पेस दीजिए, घूमिए फिरिए, एक दूसरे को समझिए तो आपका टाइम अच्छा जाएगा। क्या कर सकते हैं करने के लिए मैं आपको बताऊंगी कि यदि आप चंद्रमा की सेवा करेंगे तो आपकी माता के स्वास्थ्य में हल्का सा सुधार होगा, यानी कि उसको सपोर्ट मिलेगा। शिवलिंग पे जल चढ़ाना, चंद्रमा के नियमित आप जल और कच्चे चावल बिना टूटे हुए शिवलिंग पे चढ़ाएंगे तो आपको फ़ायदा होगा। और इसके अलावा रात को चंद्रमा को अर्घ्य देना भी अच्छा रहेगा आपके लिए। शिव चालीसा पढ़िए, आपकी ऊर्जा बनेगी, लाइफ अच्छी जाएगी, खुशहाली रहेगी। अब हम बात करते हैं उन लोगों की जिनका जन्म हुआ है आठ, सत्रह और छब्बीस, यानी कि जिनका जन्म आठ, सत्रह या छब्बीस को हुआ है उनका मूलांकान जिनका आठ होता है, आठ नंबर शनि का माना जाता है, जैसे कि ये है ही। तो आपका जो आठ नंबर का स्वामी भी शनि होता है। आपके सारे काम शनि देवता की इच्छा से ही अटके होते हैं और उन्हीं की इच्छा से पूरे होते हैं। लेकिन इस हफ्ता कैसे जाने वाला है, बड़ा अच्छा जाएगा, पूरे हफ्ते आपको ऊर्जा मिलेगी, क्योंकि शिव जी का संबंध शनिदेव से है। शनिदेव जो है शिव जी की पूजा करते हैं, तो इसलिए शिव की पूजा करेंगे तो शनिदेव की आपकी खुश रहेंगे। तो कैसा है आपका हफ्ता? ऊर्जा से भरपूर है, अनुभवी लोगों की मदद से आपका काम बनेगा।
फ़ायदा होगा। कोई नई डील कर सकते हैं, कोई नया काम स्टार्ट कर सकते हैं, कोई बिजनेस कर सकते हैं। संतान के रूप में भी आपको अच्छी उपलब्धि मिलेगी। यदि आपकी संतान को एग्जाम वगैरह दे रही है तो अच्छा एग्जाम से रिजल्ट हो सकता है। खुशहाली रहेगी, मन प्रसन्न रह सकता है। हो सकता है फैमिली साथ घूमने फिरने जाए, इंजॉय करेंगे, लाइफ जिएंगे। और अगर आपको किसी तरह की दिक्कत आती है तो शनिदेव की पूजा कीजिए, पाठ कीजिए, इससे आपको बहुत शुभता मिलेगी और आपके दिन अच्छे रहेंगे। इसके अलावा भगवान शिव के भी जल चढ़ाइए। सावन तो आपका चल ही रहा है। अब हम बात करेंगे उन लोगों की जिनका नंबर है नौ अट्ठारह सत्ताईस को जन्म हुआ है। जिनका जन्म नौ तारीख को, अट्ठारह तारीख को, सत्ताईस तारीख को हुआ है। आपके लिए बता सकती हूँ कि थोड़ा वाद विवाद की स्थितियां बन रही है, गुस्सा आएगा, शोर होगा, कलेश होगा, मन हो सकता है आपका शांत रहे, आपके धन संबंधी कामों में रुकावट हो सकती है। तो क्या करना है आपको, पहले तो मन को शांत से बना के रखो। धन संबंधी जो भी काम है उसमें जो भी रुकावट आ रही है उसको ठीक करके रखो और परिवार में जो भी कलेश की स्थिति बन रही है उसे ठीक करके रखो, तो आपका जीवन अच्छा जाएगा। सात दिनों में विवाद की स्थितियों को टालने की कोशिश कीजिए। जितना चुप रहोगे उतना टाइम अच्छा जाएगा आपका। एक छोटा सा लॉजिक बता रही हूँ कि जब भी आपके माहौल ऐसा बनने लगे, क्रिएट होने लगे कि जब आपको बहुत गुस्सा आ रहा हो, अशांत हो रहा हो, तनाव भरा हो, तो सबसे पहले चुप हो जाना चाहिए, बोलो ही मत। जब आप शांत रहोगे, कुछ बोलोगे नहीं, तो सामने वाला भी अपने आप चुप हो जाएगा। तो इस चीज़ को आपको करना है। और क्या करना है नौअक्षर वालों को, आपको जो है अपने दिन को, अपने टाइम को और भी अच्छा करने के लिए माँ भगवती की पूजा करनी है। देवी दुर्गा के शरण में चले जाइए, उनसे प्रार्थना कीजिए कि वो आपको बल दे, शक्ति दे, हिम्मत दे। उनको धूप, दीप, घी, अगरबत्ती चढ़ाइए और देवी का जो मंत्र है ओम ऐम ह्रीम क्लीम चामुंडाय विच्चे, इसका जाप कीजिए। इससे आपका दिन अच्छा जाएगा, सप्ताह अच्छा जाएगा। तो ये था आपका सात दिनों का प्रेडिक्शन, जो भी मैंने आपको नंबरों के हिसाब से, न्यूमरोलॉजी के हिसाब से बताया है। उनतीस जुलाई से चार अगस्त तक का टाइम आप लोगों के लिए कैसा रहेगा, उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कोई भी समस्या हो तो सिर्फ और सिर्फ WhatsApp eight one two six four seven six three double nine पे वॉइस मैसेज में भेज दीजिए, कमेंट में बिल्कुल भी ना लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगलमय हो। Thank you so much.